कार्तिक पूर्णिमा में ऐसे खुश करें माता लक्ष्मी को। हमारे हिंदू धर्म में पूर्णिमा के व्रत का महत्वपूर्ण स्थान होता है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि प्रत्येक वर्ष पूरे बारह पूर्णिमा होते हैं, लेकिन जब अधिक मास या मलमास आता है तो इनकी संख्या बारह से बढ़कर तेरह हो जाती है। बता दें कि कार्तिक पूर्णिमा हमेशा कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष को मनाया जाता है। ऐसी मान्यता है कि कार्तिक पूर्णिमा के दिन भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी की पूजा की जानी चाहिए। इसके साथ ही इस दिन ही भगवान विष्णु ने मत्स्य अवतार का धारण किया था। यही कारण है कि हिंदू धर्मों में कार्तिक पूर्णिमा को काफी शुभ माना जाता है। वहीं लोगों का यह भी मानना है कि इस दिन जो व्यक्ति गंगा नदी में स्नान करता है उनके सारे पाप धुल जाते हैं और पूरे वर्ष उन्हें गंगा स्नान का फल प्राप्त होता है। कार्तिक पूर्णिमा के दिन नदी के किनारे दीपदान करना भी काफी शुभ माना जाता है। इस दिन दान का विशेष महत्व है। लोक पुण्य की प्राप्ति के लिए इस दिन गरीबों और जरूरतमंदों को वस्त्र, अन्न और अन्य जरूरत की चीजें दान करते हैं। बता दें कि इस साल ज्योतिषियों के अनुसार कार्तिक पूर्णिमा की शुरुआत सात नवंबर शाम चार पंद्रह से हो रही है, जो कि आठ नवंबर को शाम चार इकतीस में खत्म हो जाएगी। लेकिन वैसे लोग जो व्रत रखना चाहते हैं वे मंगलवार को यानी कि आठ तारीख को रख सकते हैं। इसके साथ ही ज्योतिषियों के अनुसार यह भी बताया गया है कि कार्तिक पूर्णिमा के दौरान स्नान करने का शुभ मुहूर्त क्या है। बताते चले कि स्नान करने का शुभ मुहूर्त सुबह चार संतावन से लेकर पाँच उनचालीस बजे तक है। ऐसी मान्यता है कि इस दिन भगवान विष्णु नदियों में वास करते हैं, जिस वजह से नदियों में स्नान करने वाले व्यक्ति के पाप धुल जाते हैं। अगर हम अपने हिंदू शास्त्रों की माने तो उसके अनुसार अगर हम कार्तिक पूर्णिमा के अवसर पर कुछ विशेष काम करते हैं तो माता लक्ष्मी की कृपा हम पर बनी रहती है। इसके अलावा यह भी कहा जाता है कि अगर ऐसा करते हैं तो माता लक्ष्मी हमसे बहुत प्रसन्न होती है और जीवन में कभी धन धान्य की कमी नहीं होने देती। अब आपके मन में यह सवाल उठ रहे होंगे कि ऐसा क्या विशेष कार्य किया जाए जिससे माता लक्ष्मी हमेशा हम पर अपनी कृपा बनाई रहे। तो हम आपको बता दें कि कार्तिक पूर्णिमा के दिन पूरे घर की अच्छे से सफाई की जानी चाहिए, क्योंकि हम सभी जानते हैं कि गंदगी देखकर माता लक्ष्मी हमसे रुष्ट हो जाती हैं। इसके साथ ही इस दिन सूर्य के उदय होने से पहले उठना चाहिए और स्नान कर दीप प्रज्वलित करना चाहिए। अगर इस दिन घरों को फूलों से सजाया जाता है तो उसे देखकर भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी हमसे बहुत प्रसन्न होती हैं। ऐसा कहा जाता है कि जो व्यक्ति इस दिन भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी की पूजा करते हैं तो उसे यह पूजा बिल्कुल विधि पूर्वक करना चाहिए। इस दिन चांद का दर्शन करना और किसी गरीब या बेरोजगार को दान करना काफी जरूरी होता है। वहीं इस दीप दान करना बहुत शुभ माना जाता है। ऐसा करने से घर की सभी परेशानियां दूर हो जाती है। अगर आप भी चाहते हैं कि आपके जीवन में भी भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी का आशीर्वाद बना रहे तो आपको ये सारे कार्य करना जरूर चाहिए। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।